ब्राट टू यू बाई ओम्नी जेल ओम्नी जेल का डाइकलोसनेक फॉर्मिला जड़ से दर्थ को मिटाता है ओम्नी जेल इंडिया का नंबर वन पेंद्री कवरी जेल फर्ज कीजिए कि आप आखे मूदे हवाई जहाज के सफर का आनम दे रहे हैं अचानक से मौतसम बिगड़ता है और भयानक गर्ज के साथ बिजली कड़कडाने लगती है ऐसे में आप हो या मैं सबकी सिट्टी पिट्टी गुम हो जाएगी लगेगा के अब गिरे के तब गिरे लेकिन घबराईए मत ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा है चलिए मैं आपको आज एक हैरान करने वाली बात बताती हूँ इस बात को आप भी चार लोगों को बताईएगा ताकि वो भी हवाई सफर के दौरान खौफ ज़दा ना हो आप जानते ही हैं कि खराब मौसम में जब बिजली गिरती है तो बड़े से बड़े पेड को चीर कर रख देती है पर हवा में उड़ रहे प्लेन पर जब बिजली गिरती है तो क्या होता है पाइलेट कैसे हवाई जहास को बचाएगा क्या बिजली गिरने से प्लेन तूट भी सकता है प्लेन में बैठे यात्रियों का क्या होगा? क्या प्लेन जल जाएगा? खत्रा तो है ना? उड़ते हुए प्लेन पर कई बार बिजली गिरती है, लेकिन फिर भी कोई नुकसान नहीं होता. क्यूं? क्यूंके ऐसी स्तिथी में होता ये है कि बिजली प्लेन की उपरी परत से होती हुई गुजर जाती है. हाला कि इस दोरान विमान को जटका जरूर लगता है, मगर आस्मानी बिजली कितनी भी ताकतवर क्यूं नहीं हो, उसका असर विमान के भीतर बैठे मुसाफिरों पर नहीं होता. लेकिन ऐसा क्यूं होता है? वो इसलिए क्योंकि प्लेन में इलेक्ट्रॉनिक उपकरण और इंधन टैंक ऐसी ही सेफ लेर से लेस होते हैं, जो आस्मानी बिजली को बेशर कर देते हैं. अक्सर विमान बादलों के बीच उड़ता है, तो उस पर बिजली भी गिरती है, पर मुसाफिरों को इसका पता भी नहीं लगता. आज के समय में प्लेन ऐसी ही बनाय जाते हैं, उन पर आस्मानी बिजली का असर नहीं होता है. क्या पहले भी ऐसा होता था? नहीं, आज से 20-30 साल पहले विमानों में इतनी सुरक्षा के इंतिजाम नहीं होते थे, उस वक्त अक्सर पाइलेट को सूझ बूझ से विमान को ऐसे जटकों से बचाना होता था. इस से जुड़ा एक किस्सा है, बात है, साल 1963 की, जब अमेरिका की मेरी लैंड में एक जहाज पर बिजली गिरी और उसका बाया पंक तूट गया और जहाज में विस्पोर्ट हो गया, इस हाथसे में 81 लोग मारे गये थे. जानतार बताते हैं के औसतन हर प्लेन पर 1000 घंटी की उड़ान के दौरान कम से कम एक बार बिजली गिरती है, लेकिन टेकनोलोजी एडवांस हो गई है और अब ऐसे हाथसे नहीं होते हैं. तो थी ना मज़ेदार बात, अब बिलकुल नहीं डरना. ऐसी ही और वीडियोज देखने के लिए जुड़े रही है ललन टॉप के साथ. शुक्रिया.